हेलो विडियो डेलियो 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 है वो है 66 VPSC जो मिन्स का इग्जामिनेशन हुआ था उसका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है इसके उपर आज हम बात करने वाले हैं क्योंकि काफी लंबे टाइम से बच्चे ये मांग कर रहे थे स्टुडेंट लोग कह रहे थे कि एक विडियो आप बनाईए जिसमें सारी सीज बताईए कि रिजल्ट कब तक आने वाला है कोई इन्फोर्मेशन है या नहीं है तो फाइनली काफी टाइम से मैं श्रगल कर रहा था ताकि मुझे इस पर इन्फोर्मेशन मिल जा है तो फाइनली मेरे पास इन्फोर्मेशन आ चुका है और दिन बहुत सारे एक्सपर्स से बातचीत हुई है तो कहां कहां किन बहुत सारे सोर्सिस का इस्तमाल इसमें किया जा रहा है इस वीडियो को बनाने में और मैं बता दू तो जो ऑफिसल वेव साइट है आपका बीपी बात करेंगे कि रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा था कितना डिलेव हो सकता है और कितना टाइम लगने वाला है इन तमाम चीजों को पर आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में तो फाइनली इसमें एक डेट भी आपको मैं बताऊंगा एस्पेटेट होगा वो ठीक है कोई ऑफिशेल यह नहीं है और इस बीच में आपका रिजल्ट आना चाहिए और देन हो सकता है कि आपको बहुत जल्द एक पब्लिक नोटिस लेखने को मिले बीपेसी के माध्यम से ठीक है बहुत सारे सोर्सेज हैं बहुत सारी रिजन बताएगा है अगर एक एक रिजन को मैं दिल करूंगा तो बहुत बड़ा वीडियो बन जाएगा तो इसलिए मैं डिर्क पॉइंट की बात करता हूं ठीक है वीडियो को मैं सुरू करने से पहले आप लोगों से बस एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर रहे हैं और आपका मेंस नहीं हुआ है 66 वाला या प्रिलिम 66 वाला नहीं हुआ है जो कि बहुत साड़ी बच्चे भी देखते हैं कि जिनका एक्जामिनेशन का रिजल्ट नहीं हो तो नहीं आया है तो मेक श्योर कि जो 67 वाला जो बैच आने वाला है 30 डेस का ठेक है क्रेश चीजों को कैश कर रहे हैं और कितने अच्छे से आप कर रहे हैं ठीक है क्लाशिज आपको पूरी अच्छी तरीके से मिलेगा तो आइए वीडियो को सुरू करते हैं व्रीवन 66 वीपीसी मेंस 8 मेंस से ज्यादा हो चुका है रिजल्ट नहीं आ रहा है बास्चित हुआ है हम इक जामिनेशन जो है वो बैक्टाउन हो गया है ठेक जैसे कि फॉर एगजमपल कोई ट्रेन अगर लेड चल रहा है, तो उसको और ज़्यादा डिले जाता है और जो ट्रेन डिले नहीं होता उसको निकाला जाता है तो और लेडी बीपेस से जितने भी एक्जामेरिशन ले रही है वो काफी जदा डिले चल रहा है लेकिन बात यह निकल किया रहा है कि आट मैने से ज्यादा हो गया है अभी तक रिजल्ट क्यों नहीं तो इसके फैव के लाश्ट विक में और मार्च के फर्स्ट विक में आप लोगो को रिजल्ट दिया जाएगा विपेसी के माध्यम से ठीक है एंड इन इसमें डिले होने की भी संभावना है ठीक है ऐसा नहीं है कि जो मैंने बोल दिया वो बात लकी रहे लेकिन इससे पहले आपको र मार्च में देखने को मिल सकता है ज्यादा डिले होता है तो फिर मैं कोसिस करूंगा कि उस पर कोई मुझे इंफर्मेशन मिले ताकि मैं आप लोगों को बता हूं ठीक है बहुत सारे बताये गया है 31st judicial का जो रिजल्ट आया है उसको बताया गया है कि उस पर वर्प चल रहा है उन लोगों ने लेकिन दबे साउंड में बस इतना पता चला है कि आप लोग का रिजल्ट बहुत जल्द विदी ने 15 देज के अंदर में आप लोगों को देखने को मिलेगा ठीक है रिजल्ट जिस समय भी आए चाहिए मैं वीडियो अपलोड करूं इसके 10 मिनट बाद आ आपको रिजल्ट का अपडेट सबसे पहले सबसे फास्ट अने इसकेडमी पही मिलने वाला है ठीक है अगर कोई हेल्थ कंडिशन या प्रॉलम आ जाता है तो भी टेलिग्राम पे आपको अपडेक मिल जाएगा सबसे पहले सबसे फास्ट तो वही मैं कहता हूं कि BPSC का एक लिजेगा ठीक है वीडियो भी पढ़े होंगे अब देख लिजेगा तो काफी ज़्यदा authentic update का मैं यूज करता हूं काफी ज़्यदा authentic source का यूज करता हूं इसलिए मैं आप लोगों के सामने एकदम सटिक चीजों को रख पाता हूं ठीक है तो इस वीडियो में बस इतना ही केड़ी एवरीवन आपको थोड़ा सा इंजार करना है, और ज्यादा क्योंकि ओल लेडी आप 8 महिने इंजार कर चुके ऐसा नहीं होनी चाहिए अगर BPSC का कोई भी मेंबर या कोई भी संस्थान इससे देख रहा है BPSC का दोन लोगों से मेरा यह request है तक प्लीज कोई एक public notice जारी किजिए जिसमें यह mention किजिए कि आपका result कब आने वाला है और कब तक आप result देने वाले हैं make sure जैसे कि NTA की regarding में जितने ही वीडियो मनाया हूँ उसकी जो सटिकता है 110% है ठीक है 110% उसमें सारी बाते सही होती है जब जहीं डेट बताया जाथा उसी डेट को होती है चाहिए UPSC का हो चाहिए UGCNET का हो and BPSC के regarding में मैंने पहले बहुत सारी वीडियो करे हैं इसलिए ठीक है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक रेटी वीव एंशेर कर नमत भूलियेगा और बस एक बात में और और कहूंगा all the best everyone सभी को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक रेटी वीव एंशेर एंड टेलीग्राम के वीज़ए लिए इस वीडियो बस इतना ही मिलते है न है इस प्योंत अच्छी है